हिंद दोस्तों, क्लास 11th Physical Geography की सीरीज़ में आपका स्वागत है। हम लोग डिस्कस कर रहे थे चैप्टर 6 को, Geomorphic Processes. देखिए ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हमने बात की थी कि Physical Geography में जो असल बुनियाद है कि जो अलग-अलग तरीके के लैंडफॉर्म्स देखने को मिलते हैं या और भी जो अलग-अलग घटनाएँ हैं जिसके माध्यम से हम लोग अपनी पृथ्वी को और बेटर तरीके से समझ पाते हैं, उस चीज़ को समझने में ये चैप्टर हमारी काफ़ी मदद करेगा। तो इस पर ऑलरेडी हमने एक पार्ट कवर कर लिया है, आज इसका ये दूसरा पार्ट है। लास्ट के पार्ट में हमने समझा था कि किस तरीके से जो अर्थ की सतह है वो कॉन्टिन्यूअस चेंज करती जा रही है और इसके पीछे क्या-क्या वजहें हैं, इस पर भी हमने बात की कि जो दो फैक्टर देखने को मिलते हैं एक्सोजेनिक और एंडोजेनिक, ये किस तरीके से पृथ्वी की सतह पर कॉन्टिन्यूअस चेंज लेकर के आ रहे हैं। इसके बाद हमने बात की डायस्ट्रोफिज्म की, यानी डायस्ट्रोफिज्म के तहत वो सारी चीज़ें कंप्लीट कवर की जाएँगी जिससे किसी भी प्रकार के अर्थ के क्रस्ट में कोई बिल्डिंग प्रोसेस देखने को मिल रही है, यानी कोई सतह अगर उभर रहा है, एलिवेट कर रहा है, तो इस तरह की सारी गतिविधियां डायस्ट्रोफिज्म के अंदर कवर की जाएँगी। और इस पे भी हमने बात की अलग-अलग तरीके के माध्यमों की, जैसे ओरोजेनिक जिसमें माउंटेन बिल्डिंग देखने को मिलती है, फिर हमने बात की एपिरोजेनिक जिसमें अर्थ क्रस्ट की, अ, अपलिफ्टमेंट देखने को मिलती है। इसके बाद हमने बात की अर्थक्वेक की, जिसमें लोकल, अ, रिलेटिवली माइनर मूवमेंट, जिनमें माइनर मूवमेंट देखने को मिलता है, और प्लेट टेक्टोनिक्स तो हमने ऑलरेडी कवर कर रखा है। उसके बाद हमने काफ़ी डिटेल में डिन्यूडेशन को समझा। देखिए यहाँ से सवाल भी पूछा गया बहुत सारे परीक्षाओं में, UPSC के अलग-अलग एग्जाम्स में, और हमने बात की कि बेसिकली डिन्यूडेशन प्रोसेस के अंदर जो चार चीज़ें कवर देखने को मिलेगी वो है वेदरिंग, मास मूवमेंट, इरोजन और ट्रांसपोर्टेशन। बेसिकली ये जो डिन्यूडेशन प्रोसेस है जिसका मतलब होता है अनकवर होना, यानी पृथ्वी की सतह डिन्यूड करती है, तो इसमें सबसे पहली जो प्रोसेस देखी जाती है वो है वेदरिंग की, फिर मास मूवमेंट की, फिर इरोजन की और फिर ट्रांसपोर्टेशन की। तो वेदरिंग पर हमने ऑलरेडी बात की है, लास्ट के लेक्चर को आप जरूर देखिए, अभी हम लोग क्विक रिवीजन कर रहे हैं। वेदरिंग क्या है basically, it is the action of elements of weather and climate over earth materials, यानी अर्थ के मटेरियल्स पे जो वेदर और क्लाइमेट का जो प्रभाव पड़ेगा वो वेदरिंग कहलाता है। तो बेसिकली ये क्या है, ये एक मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन है और केमिकल डिकम्पोजिशन है रॉक्स का। ये भारी भरकम वर्ड है बट इनका मतलब बहुत सिंपल है कि जब रॉक्स पे पानी, व-, हवा और बाकी चीज़ें जब एक्ट करती हैं जिससे रॉक्स छोटे-छोटे टुकड़ों में तब्दील हो जाता है, तो वेदरिंग की प्रक्रिया कहलाती है। अब वेदरिंग में भी तीन अलग-अलग ग्रुपिंग देखने को मिलेगी, पहला केमिकल वेदरिंग प्रोसेस, दूसरा फिजिकल और तीसरा बायोलॉजिकल। तो इसे भी हम लोग डिटेल में समझ लेते हैं। देखिए केमिकल वेदरिंग प्रोसेस में क्या देखने को मिलेगा, एक आपको कंप्लीट प्रोसेस देखने को मिलेगा, solution, carbonation, hydration, oxidation and reduction. इसका क्या मतलब है इसे समझते हैं। देखिए जब कोई रॉक्स छोटे-छोटे टुकड़ों में केमिकल प्रोसेस के कारण टूटती है तो वो कहलाती है केमिकल वेदरिंग। बहुत आसान परिभाषा मैंने बताई और ये समझना बहुत स-, सरल है क्योंकि यहाँ पे केमिकल वेदरिंग की बात की जा रही है। अब ये केमिकल रिएक्शन वगैरह कैसे होता है इसे थोड़ा ब्रीफ में समझ लीजिए। देखिए chemical reaction by oxygen, surface और soil water and other acid, तो जो अलग-अलग तरह के एसिड हो गए या ऑक्सीजन गैस हो गई, और इस तरीके के जो अलग अलग जो सिस्टम है जिसके कारण जो रॉक्स हैं वो छोटे टुकड़ों में डिकम्पोज हो जाएंगे, रिड्यूस हो जाएंगे, तो वो कहलाएगी केमिकल वेदरिंग की प्रोसेस। तो दोस्तों आप जैसा समझे, जैसा मैंने बताया कि केमिकल वेदरिंग के तहत बेसिकली जो हीट है, हीट के अलावा और भी चीज़ें जैसे एयर हो गई या प्लांट का डिकम्पोजिशन और एनिमल एंड प्लांट का डिकम्पोजिशन, तो इन सब चीज़ों के कारण कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा अंडरग्राउंड उसकी क्वांटिटी इंक्रीज हो जाती है, जिससे ये जो बहुत अलग अलग तरह के जो वेरियस मिनरल्स होते हैं इनमें केमिकल रिएक्शन होता है। और ये केमिकल रिएक्शन कुछ हद तक जो लेबोरेटरी में हम लोग केमिकल रिएक्शन करते हैं उससे मेल खाता है और इस तरीके से रॉक्स की वेदरिंग की प्रक्रिया देखने को मिलती है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि बताइए what is chemical weathering, तो आपको सिंपली कहना है कि केमिकल वेदरिंग की प्रोसेस एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें केमिकल प्रोसेस के माध्यम से रॉक्स की वेदरिंग होती है। अब अगर दोबारा काउंटर क्वेश्चन किया जाए कि फिर बताइए केमिकल कौन कौन सी केमिकल प्रोसेस, तो अलग अलग तरह की केमिकल प्रोसेस देखने को मिलेगी, जिनमें मेनली एक्ट कौन करेंगे, ऑक्सीजन हो गई, सॉइल वाटर हो गई, एसिड्स हो गए, इन चीज़ों के कारण ये प्रक्रिया संभव हो पाएगी। ना अभी जो हमने बातें की अलग अलग तरह की जो हमने प्र, प्रक्रियाएं देखी, सॉल्यूशन, कार्बोनेशन, हाइड्रेशन, ऑक्सीडेशन, इन सबको ब्रीफ में समझ लेते हैं। देखिए सॉल्यूशन का क्या मतलब है, जब वाटर या फिर एसिड के तहत किसी चीज़ को घोला जाता है तो ये जो डिजोल्व कंटेंट होता है, जो घुला हुआ कंटेंट होता है, ये सॉल्यूशन कहलाता है। सॉल्यूशन का मतलब हम सबने बहुत बार पढ़ रखा है ऑलरेडी। तो देखिए सॉल्यूशन प्रक्रिया के तहत क्या होता है, जो सॉलिड्स हैं इनमें रिमूवल देखने को मिलता है। बेसिकली ये जो सॉलिड्स हैं ये सॉल्यूबल होने लगते हैं, घुलने लगते हैं, और वाटर में आने के बाद जो सॉलिड्स के अलग अलग पार्टिकल्स हैं जो सॉलिड्स के अंदर है, बेसिकली रॉक्स वगैरह के अंदर, ये डिसइंटीग्रेट होने लगते हैं, टुकड़ों में टूटने लगते हैं, विभाजित होने लगते हैं और ये वाटर में सस्पेंड हो जाते हैं। अब जो रॉक्स घुल चुका है वाटर और एसिड और बाकी चीज़ों में, तो ये जो सॉल्यूबल रॉक है इनसे मिनरल देखने को मिल रहा है। कौन कौन तरह के मिनरल, जैसे नाइट्रेट्स हो गए, सल्फेट हो गए, पोटेशियम हो गए, ये सब सारी चीज़ें यहाँ से अफेक्ट हो रही हैं और इन मिनरल का फॉर्मेशन हो रहा है। तो बेसिकली ये जो मिनरल्स बन रहे हैं ये बहुत आसानी से लीचिंग हो जाता है। लीचिंग का मतलब होता है जमीन के तहत ये चीज़ें चली जाती हैं without leaving any residue in rainy climates and accumulate in dry regions. तो इससे क्या होता है, ये जो मिनरल्स हैं ये लीचिंग यानी निक्षालन प्रक्रिया के तहत जमीन के भीतर चले जाते हैं और इनसे कोई इनका रेजिड्यू नहीं बचता रेनी क्लाइमेट्स के दौरान, और ड्राई रीजन्स में, सूखे क्षेत्रों में जाकर के ये जमा हो जाते हैं, ये जो पार्टिकल्स बेसिकली जो घुले हुए पार्टिकल्स हैं। तो दोस्तों इसके अलावा जो मिनरल्स होते हैं, जैसे उदाहरण के तौर पे अगर हम लोग बात करें कैल्शियम कार्बोनेट की या कैल्शियम मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट की, जो कि लाइमस्टोन में, लाइमस्टोन हमने बात की थी, एक तरीके का रॉक होता है, एक तरीके का पत्थर आप कह लें, तो ये जो चट्टान लाइमस्टोन है इसमें calcium carbonate, calcium magnesium bicarbonate, ये जो तत्व, ये जो मिनरल शामिल होते हैं ये वाटर में घुलनशील होते हैं और वाटर में बेसिकली कार्बोनिक एसिड देखने को मिल रहा है। ऐसा क्यों है? क्योंकि वाटर में कार्बन डाइऑक्साइड मिल चुका है, जैसा हमने अलग अलग प्रोसेस के तहत देखा। तो अब ये जो कार्बोनिक एसिड है, अब इसमें जब लाइमस्टोन मिलेगा तो इससे क्या होता है, इसमें वाटर एज अ सॉल्यूशन ये कैरिड अवे किया जाता है।
तो इसके अगर प्रैक्टिकल एग्जांपल की बात करें तो यहाँ पे जो हम लोग कॉमन साल्ट यूज करते हैं जो कि नमक होता है बेसिकली सोडियम क्लोराइड, ये भी is also a rock forming mineral and is susceptible to the process of solution. तो सॉल्यूशन प्रक्रिया के माध्यम से जो हमने प्रक्रियाएं बात की कि जो रॉक्स हैं वो केमिकल प्रोसेसेस के तहत जब डिजॉल्व हो रहा है, घुल रहा है और वापस से फॉर्म हो रहा है ड्राई प्लेसेस में जा करके, तो उस प्रक्रिया के तहत यहाँ पे सोडियम क्लोराइड यानी नमक का निर्माण होता है। नाउ बात करते हैं कार्बोनेशन की। देखिए ये चीज़ें अभी हम लोग समझ ले रहे हैं, इसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे तो काफ़ी अच्छे से क्लैरिटी हो जाएगी कि किन जगहों से ज़्यादा सवाल बने हैं। और इसके अलावा इमेजेस से भी रिकैप कर लेंगे दोबारा रिवीजन के तौर पे, ठीक है। और इस चैप्टर को इग्नोर करना फ़ायदेमंद नहीं रहेगा क्योंकि अभी हम लोग देखेंगे काफ़ी सारे सवाल इस चैप्टर से आए हैं, तो काफ़ी महत्वपूर्ण है ये। देखिए कार्बोनेशन एक ऐसे प्रोसेस है, एक ऐसा रिएक्शन है जिसमें कार्बोनेट और बायकार्बोनेट रिएक्ट करते हैं मिनरल के साथ, और ये एक कॉमन प्रक्रिया है जिसमें फेल्डस्पार हमने बात की है ऑलरेडी चैप्टर थ्री में, रॉक्स एंड मिनरल्स वाले चैप्टर्स में कि फेल्डस्पार क्या होते हैं। तो फेल्डस्पार और जो बाकी कार्बोनेट मिनरल जो होते हैं इन्हें ब्रेक डाउन करने में, इन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ने में कार्बोनेशन प्रक्रिया काम करती है। देखिए ये केमिकल प्रोसेस है, इसलिए जिन्होंने जिनका केमिस्ट्री में बैकग्राउंड होगा उन्हें पता होगा कि कार्बोनेट आयन या बाय कार्बोनेट ये चीज़ें क्या होती हैं। तो इन्हें समझना काफ़ी सरल है। बेसिकली जब मिनरल्स के साथ कार्बोनेट और बाय कार्बोनेट रिएक्ट करते हैं तो इसमें फेल्डस्पार और जो अलग अलग तरीके के रॉक्स होते हैं, जो मिनरल्स होते हैं, वो टूटते हैं। तो सारा प्रोसेस ही वेदरिंग पर है। जिस तरीके से जब रॉक्स एक बार छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाएंगे तो वो वेदरिंग की प्रोसेस कहलाती है। और इसके बाद जो एटमॉस्फेयर में मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड है और जो मिट्टी में मौजूद एयर है इसे वाटर के द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है ताकि कार्बोनिक एसिड बनाया जा सके। तो कार्बोनिक एसिड पर हमने ऑलरेडी बात कर रखी कि कार्बोनिक एसिड क्या है बेसिकली। तो कार्बन डाइऑक्साइड जब मिल रहा है वाटर के साथ और बाकी चीज़ें वाटर के द्वारा एब्जॉर्ब कर ली जाती हैं तो ये कार्बोनिक एसिड का निर्माण कर रहा है। तो कैल्शियम कार्बोनेट, मैग्नीशियम कार्बोनेट, ये सभी चीज़ें कार्बोनिक एसिड में घुल रही हैं और इससे are removed in a solution without leaving any residue. तो इस पर तो हमने भी बात ही की। तो देखिए सवाल इनमें मेनली यही बनते हैं, जैसे आपसे पूछ लिया जाएगा कि बताइए जब वाटर का केमिकल एडिशन होगा रॉक्स और मिनरल्स में तो कौन सी वेदरिंग कहलाएगी। तो आप अगर इसे नाम से समझेंगे, अच्छा वाटर के साथ केमिकल एडिशन होगा तो हमें पता है हाइड्रो का मतलब वाटर होता है, तो ये हाइड्रेशन की प्रोसेस कहलाएगी। तो हाइड्रेशन क्या है? Hydration is nothing but the chemical addition of water into rocks and minerals, right. तो अब जब वाटर मिलेगा मिनरल्स में तो मिनरल क्या करेंगे, उन वाटर्स को अवशोषित कर लेंगे और इससे एक्सपेंड कर जाएंगे। अब जब रॉक्स एक्सपेंड करेंगे तो इससे क्या होगा, इससे जो मटेरियल का वॉल्यूम है ये बढ़ जाएगा, या आप रॉक कह लें, रॉक का मटेरियल, रॉक का जो वॉल्यूम है, जो साइज है वो बढ़ जाएगी। तो calcium sulphate takes in water and turns to gypsum which is more unstable than calcium sulphate. तो ये आपने पढ़ा होगा क्लास टेंथ के अंदर साइंस में। जब हम लोग साइंस के लेक्चर डिस्कस करेंगे तो इन चीज़ों को, इन चीज़ों पर जरूर बात करेंगे कि जिप्सम कैसे फॉर्म होता है, क्या कौन सा रिएक्शन होता है कैल्शियम सल्फेट के साथ, वाटर मिलता है तो किस तरीके से बनता है ये, राइट। तो जिप्सम वाली, जिप्सम की जो प्रोसेस हमने देखी कि कैल्शियम सल्फेट वाटर को अवशोषित कर लेती है और इससे जिप्सम में तब्दील हो जाती है। तो यही प्रक्रिया है बेसिकली। तो घूम फिर के बात आएगी डिसइंटीग्रेशन पर।
अगेन ये चीज़ें आपने पढ़ी होगी केमिस्ट्री के अंदर कि ऑक्सीडेशन क्या होती है, रिडक्शन क्या होती है। तो देखिए वेदरिंग प्रोसेस के अंदर ऑक्सीडेशन का मतलब होता है मिनरल का कंबाइन करना ऑक्सीजन के साथ, राइट। तो यहाँ पे हमें भी पता है ऑक्सीजन का एडिशन होता है तो ऑक्सीडेशन प्रोसेस होती है, ताकि ऑक्साइड और हाइड्रोक्साइड को फॉर्म किया जा सके। तो ऑक्सीडेशन तब अकर करता है when there is ready access to the atmosphere and oxygenated water. तो जब वहाँ पे पहले से एटमॉस्फेयर के अंदर ऑक्सीजनेटेड वाटर्स ये चीज़ें जब मौजूद हैं तो ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया होगी, because oxygen is must here. तो केमिकल वेदरिंग प्रोसेस हमने समझ लिया कि जब केमिकल प्रोसेसेस के कारण जो वेदरिंग होती है रॉक्स की, वो केमिकल वेदरिंग प्रक्रिया कहलाती है। और देखिए केमिकल वेदरिंग में भी अलग-अलग टाइप आपको देखने को मिलेंगे। जब ये वाटर के साथ रिएक्ट करेगी तो इस तरीके के देखिए ये, अ, वाटर के साथ जब रिएक्ट करेगी तो किस तरीके के रॉक्स अलग-अलग तरीके से टूट जाएंगे। और यहाँ पे ऑक्सीजन के साथ जब रिएक्ट करेगी तब तो छोटे-छोटे टुकड़ों में विभाजित हो जाएगी, क्योंकि हवा के माध्यम से जो रॉक्स हैं वो डिसइंटीग्रेट हो रही हैं। इसी तरीके से एसिड के साथ आप देख सकते हैं और ऑर्गेनिज्म के साथ भी रिएक्शन देखने को मिलेगा इनफैक्ट केमिकल वेदरिंग के तहत। तो ये इमेज मैं शेयर कर दूंगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं फिजिकल वेदरिंग, केमिकल वेदरिंग और बायोलॉजिकल वेदरिंग, ये तीनों चीज़ें एक साथ देखने को मिलेगी। फिजिकल वेदरिंग अभी हम लोग बात करने जा रहे हैं, केमिकल वेदरिंग हमने कवर कर लिया कि किस तरीके से लाइम स्टोन में एसिड रेन होती है या बाकी चीज़ें होती हैं, तो जो रॉक्स हैं वो छोटे छोटे टुकड़ों में विभाजित होते हैं। और इसी तरीके से रॉक्स पर भी बहुत बार रस्ट देखने को मिलता है। तो ये सब केमिकल प्रोसेस के कारण हो रहा है। काफ़ी ऑब्वियस है समझना कि जब केमिकल, अ, रिएक्शन के तहत जो रॉक्स का डिसइंटीग्रेशन होगा तो वो केमिकल वेदरिंग कहलाएगी। दोस्तों ना बात करते हैं फिजिकल वेदरिंग प्रोसेस की। तो जैसा कि नाम से स्पष्ट है यहाँ पे फिजिक्स अप्लाई होगी। देखिए फिजिकल, अ, फिजिकल वेदरिंग प्रोसेस के तहत मेनली आपको ग्रेविटेशनल फोर्सेस के कारण, जैसे बहुत ज़्यादा प्रेशर हो जाना या लोड या शियरिंग स्ट्रेस, अगर आपने इलेवेंथ क्लास की फिजिक्स पढ़ी है या ऐसे भी स्ट्रेस और स्ट्रेन के बारे में अगर आपको पता होगा तो ये चीज़ काफ़ी आसानी से समझ सकते हैं हम लोग कि स्ट्रेस और स्ट्रेन के कारण भी रॉक्स टूटेंगी। वैसे ये भी समझना बहुत आसान है। तो स्ट्रेस क्या होती है? स्ट्रेस का सिंपल मतलब होता है फोर्स, राइट। देखिए जब मान लीजिए अगर हम लोग एप्पल को प्रेस कर रहे हैं तो इसका मतलब हम लोग स्ट्रेस लगा रहे हैं, तो ये होता है स्ट्रेस। लेकिन जब हम लोग बात करेंगे, पहले स्ट्रेस क्या देख लीजिए, we can think of stress as a normalised force, that is force acting on a unit area. तो किसी पर्टिकुलर एरिया में जो फोर्स लगाया जाता है वो स्ट्रेस कहलाता है। और स्ट्रेन इससे थोड़ा सा अलग है। स्ट्रेन का मतलब होता है कि जब किसी चीज़ पे हम लोग फोर्स लगाते हैं तो उस चीज़ का जो लेंथ है वो कितनी ज़्यादा चेंज होती है, वो कहलाती है स्ट्रेन। तो इस तरीके से एक्सपेंशन फोर्स होगा, बहुत बार रॉक्स वगैरह एक्सपेंड करेंगे, क्रिस्टल ग्रोथ देखने को मिलेगी। अभी हम लोग क्रिस्टल ग्रोथ की भी बात करेंगे तो किसको, आ, ये एग्जाम के अंदर भी पूछा गया है कि बहुत बार क्रिस्टल की ग्रोथ देखने को मिलती है वाटर प्रेशर के कारण। तो ये सारी चीज़ें फिजिकल वेदरिंग के अंदर देख। तो फिजिकल वेदरिंग के तहत पहली जो प्रोसेस देखने को मिलेगी अनलोडिंग और एक्सपेंशन की। तो सिंपल मतलब इसका समझिए, देखिए ओवरलाइंग रॉक का जब रिमूवल होता है, कैसे रिमूवल, रिमूवल का मतलब क्या, इमेज अभी हम लोग देखेंगे तो काफ़ी अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि ऊपर वाला रॉक किस तरीके से रिमूव करने लग जाता है कंटिन्यूअस इरोजन और वेदरिंग के कारण। तो इससे क्या होता है, वर्टिकल प्रेशर लगता है। तो वर्टिकल प्रेशर ये इस तरीके का लगता है रॉक्स या माउंटेन जो भी आप कह लें, तो इस पर जब लगता है प्रेशर तो इससे रॉक एक्सपेंड करने लगती है, जिससे देखने को मिलता है रॉक्स के मासेज का। तो दोस्तों जैसा कि अभी हमने बात की तो ये एक्सफोलिएशन भी समझ लीजिए। देखिए एक्सफोलिएशन बहुत सिंपल है समझना। जब आउटर रॉक जो होता है वो स्ट्रिप्ड अवे हो जाता है, जैसे ओनियन का लेयर होता है जिसे हम लोग पील करते हैं, तो इस तरीके का जब रॉक्स का ऊपरी वाला परत अलग होने लगता है तो वो कहलाता है एक्सफोलि एक्सफोलिएशन। तो इस तरीके के जो रॉक्स होते हैं ना, जो ग्रेनाइट वाले, देखिए तो ये होती है एक्सफोलिएशन की प्रोसेस। तो ये यहाँ पे यही बात बताई गई है, large smooth rounded domes called exfoliated domes result due to this process. तो इसी प्रक्रिया के कारण ये इमेज अनक्लियर है, इसलिए मैंने अलग से इमेज ले लिया। ये लार्ज एक्सफोलिएशन दिखा रहा है ग्रेनाइट रॉक का भुवनगिरी में, आंध्र प्रदेश के अंदर। अब देखिए टेम्परेचर चेंजेस और एक्सपेंशन की बात की जा रही है, तो बिल्कुल सही बात है, जब टेम्परेचर चेंज होगी तो मिनरल एक्सपेंड करेगा, जिससे क्या होगा, pushes against his neighbour and temperature falls, a corresponding contraction takes place. तो ये बहुत सिंपल फिजिकल वेदरिंग प्रोसेस है कि जब रॉक्स एक्सपेंड करता है बेसिकली तो अगेन वेदरिंग की घटना देखने को मिलती है। तो बहुत बार फ्रोस्ट वेदरिंग भी देखने को मिलती है, जब बहुत ज़्यादा फ्रीजिंग और फ्रोस्ट वेजिंग होती है तो उस टाइम पे भी रॉक्स में क्रैक आ जाते हैं और repeated cycle of freezing and melting के कारण अगेन वेदरिंग की परिघटना देखने को मिलती है। नाउ बात करते हैं साल्ट वेदरिंग की। तो देखिए जो रॉक्स में साल्ट होता है वो एक्सपेंड कर जाता है थर्मल एक्शन के कारण, हाइड्रेशन के कारण, क्रिस्टल की ग्रोथ के कारण। तो बहुत सारे साल्ट जैसे कैल्शियम, सोडियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम, इनमें एक्सपेंड होने की टेंडेंसी होती है। तो इनसे जब ये साल्ट जब एक्सपेंड करते हैं तो इससे क्या होता है, हाई टेम्परेचर, जब बहुत ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ जाता है तो एक्सपेंड करने के कारण अगेन सॉइल वेदरिंग देखने को मिलती है। नाउ हमारा लास्ट टाइप है वेदरिंग का, बायोलॉजिकल वेदरिंग। इसे समझना काफ़ी आसान है। बायोलॉजिकल वेदरिंग नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, it is related to somehow biology. देखिए कैसे, तो जब बोरोइंग होती है, बरोइंग की जाती है, वेजिंग की जाती है ऑर्गेनिजम्स के द्वारा, जैसे अर्थ अर्थवॉर्म हो गए, टर्माइट हो गए, रोडेंट्स हो गए, इनके द्वारा, तो इनसे क्या होता है देखिए, तो ये एनिमल बरोइंग यहाँ पे नीचे देखने को मिल रही है इमेज में। तो इससे क्या होगा, जब नीचे की जो मिट्टी है या नीचे की जो चट्टान है वो चट्टान जब जानवरों के द्वारा या ह्यूमन एक्टिविटीज़ के द्वारा भी बाहर लाए जाते हैं तो इनसे क्या होता है, बायोलॉजिकल वेदरिंग होता है। Because वो जो नीचे वाली सतह है, जो नीचे वाला रॉक्स है, जो मिनरल्स है, वो तो एक्सपोज्ड हो गया यहाँ पे। तो इससे क्या होगा, जो अलग अलग तरीके के जैसे हवा हो गई, बारिश का पानी, या जो अलग अलग एक्टिविटीज़ हैं जिसके तहत अगेन यहाँ पे वेदरिंग देखने को मिल सकती है और ये घटना बायोलॉजिकल वेदरिंग कहलाएगी। ना अलग अलग जो इफेक्ट देखने को मिलते हैं वेदरिंग के, एक्सफोलिएशन, तो हम लोग हम लोगों ने काफ़ी आसानी से समझा एक्सफोलिएशन को कि जब रॉक्स होते हैं और इनमें जब ऊपरी परत ओनियन पीलिंग जब होती है, राइट, तो इस तरीके की जो ऊपरी परत निकल के आती है वो एक्सफोलिएशन कहलाती है और वो एक्सफोलिएटेड रॉक कहलाता है। तो इंडिया में आपको बहुत जगहों में एक्सफोलिएशन डोम्स देखने को मिलेंगे। बेसिकली जो डोम्स बन गए हैं जिनमें एक्सफोलिएशन प्रोसेस हो चुका है या हो रहा है। दोस्तों ना बात करते हैं कि वेदरिंग प्रक्रिया का महत्व क्या है। तो देखिए जब वेदरिंग प्रोसेस होता है तो इससे जो रॉक्स हैं वो छोटे-छोटे टुकड़ों में तब्दील हो जाते हैं। तो इनसे बहुत सारी जैसे जो सॉइल्स हो गए, जो रेगोलिथ हो गए, ये तो फॉर्म होते ही हैं, बट अगेन इरोजन और मास मूवमेंट भी देखने को मिलता है। इरोजन और मास मूवमेंट पर अभी हम लोग काफ़ी डिटेल में बात करेंगे। और इसके बाद देखिए जो हमारी बायोडाइवर्सिटी है, जो बायोम्स हैं, ये क्या है, ये बेसिकली फॉरेस्ट और फॉरेस्ट इन चीज़ों का, इन वेदरिंग मेंटल्स का एक रिजल्ट है।
तो इरोजन भी नहीं देखने को मिलेगा अगर रॉक्स वेदरिंग नहीं होंगे, तो इसलिए रॉक्स की वेदरिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और देखिए वेदरिंग, रॉक्स वेदरिंग और डिपॉजिट के कारण और भी बहुत सारे वैल्यूएबल ओर्स देखने को मिलेंगे, जैसे आयरन, मैंगनीज, एल्युमिनियम, ये चीज़ें भी इसी कारण फॉर्म कर पाती हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग PYQ नहीं कवर करेंगे, नेक्स्ट पार्ट में डेफिनेटली बहुत सारे PYQs लेंगे, क्योंकि काफ़ी सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछे गए हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपको वेदरिंग प्रोसेस काफ़ी अच्छे से समझ में आया होगा। आप अपने राय अथवा विचार कॉमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। धन्यवाद।